नमस्कार साथियों, करंट अफेयर्स की इस क्लास में मैं सोनवीर मलिक आपका स्वागत करता हूं बच्चों। इसमें हम कर रहे हैं प्रमुख टॉपिक्स, ठीक है। अब जो टॉपिक है उसमें आज का टॉपिक है प्रमुख ऐप, क्योंकि ऐप का सवाल कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है बच्चों, है ना। एग्जाम में कई ट्रेंड है आजकल लेटेस्ट की ऐप और पोर्टल में से एक सवाल तो पूछ ही लिया जाता है। तो ये बात करते हैं, है ना, सबसे पहले सारथी मोबाइल ऐप की। पहले हम जल्दी से देखेंगे एक बार, मतलब जल्दी से नहीं आराम से पढ़ेंगे एक बार और फिर जल्दी से इसका एक बार रिवीजन करेंगे, है ना। तो सारथी ऐप जो है बच्चों किसकी है? सेबी की है। <laughs> देखो सेबी में क्या है, बहुत सारे लोग क्या करते हैं बच्चों, इन्वेस्ट करते हैं ना। जो इन्वेस्ट करते हैं कोई म्यूचुअल फंड में करता है, कोई शेयर बाजार में करता है बच्चों, है ना, बहुत सारी चीजें जो है करता है। तो उसके बारे में ज्यादातर लोगों को क्या होता है, पता नहीं होता चीजों के बारे में, भाई कैसे किस तरह से आप जो है इसमें शेयर मार्केट में किस तरह से खुद को स्टेब्लिश करो, किस तरह से शेयर मार्केट में आपको चीजें ऑपरेट करनी है। तो इन सब के बारे में आपका सारथी का मतलब है जो आपको रास्ता दिखाए, तो रास्ता दिखाने का काम करता है सेबी का सारथी, ठीक है बच्चों। सेबी का सारथी ध्यान रखना है, सेबी का सारथी दिखाता है बच्चों, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है डिजिटल संसद ऐप। तो जो लोकसभा सेक्रेटरिएट है ना, लोकसभा सेक्रेटरिएट बच्चों, लोगों को संसद में क्या-क्या कार्रवाई चल रही है संसद में, <laughs> डिजिटल संसद ऐप यानी आपको डिजिटली एक तरह से संसद की कार्रवाई में ही हिस्सा लेने का मौका मिलेगा। यानी आप वहां बैठे तो नहीं हो, लेकिन अगर आप उस कार्रवाई को देख पा रहे हो पूरी को, तो एक तरह से हिस्सा ही ले रहे हो ना आप उसमें, है ना। आप अभी क्लास ले रहे हो तो एक तरह से क्या कर रहे हो, आप पार्टिसिपेट ही कर रहे हो ना क्लास में, चाहे ऑनलाइन ही सही। तो डिजिटल संसद ऐप जो है लोकसभा सचिवालय, ध्यान रखना राज्यसभा सचिवालय नहीं, लोकसभा सचिवालय ने ऐप लॉन्च की है और संसद की जो कार्रवाई है लोगों को उसके बारे में जानकारी उपलब्ध कराना, ठीक है, ये इसका काम है। तो सेबी का सारथी और डिजिटल संसद ऐप किसका है बच्चों, ये है लोकसभा सचिवालय का। किसान मोबाइल ऐप, देखो बच्चों आईआईटी रुड़की, उत्तराखंड में मौसम संबंधी बहुत सारी घटनाएं होती हैं जिसकी वजह से खेती वाले किसानों का बहुत नुकसान होता है जो खेती कर रहे हैं। तो जो किसान, ये जो बच्चों किसान मोबाइल ऐप है, ये किसानों को मौसम संबंधी जानकारी उपलब्ध कराता है। कौन? मौसम संबंधी, क्योंकि उत्तराखंड की बात है तो उत्तराखंड के बारे में कौन सोचेगा, उत्तराखंड के पड़ोसी सोचेंगे बच्चों, है ना, उत्तराखंड वाले सोचेंगे। तो रुड़की है ना, आईआईटी रुड़की जो है उसने बनाया है ये किसानों को कृषि और मौसम संबंधी जानकारी उपलब्ध कराना। लोकपाल ऐप, जहां भी लोकपाल वर्ड आता है ना, इसका मतलब मान लो आप कि भाई शिकायतें वगैरह, लोकपाल का मतलब है शिकायतें वगैरह वगैरह दर्ज करवाना बच्चों, ठीक है, शिकायतें वगैरह दर्ज करवाना। केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्रालय की पहल है जो ग्रामीण विकास, विकास क्यों? क्योंकि स्पेशली मनरेगा में बच्चों, जो मनरेगा से संबंधित जो शिकायतें हैं उनको डील करता है ये। तो मनरेगा संबंधित शिकायतों को डील करने का काम करता है ये लोकपाल ऐप। और ये क्योंकि मनरेगा किस मंत्रालय के अंतर्गत आती है, गांव में, मनरेगा का मतलब है गांव में स्कीम जो चलती है कि क्या बच्चों रोजगार की गारंटी देने वाली, कि 100 दिन का रोजगार तो मिलेगा ही मिलेगा। तो ये मनरेगा ऐप जो है क्योंकि इससे संबंधित है, मनरेगा स्कीम से संबंधित है जितनी भी ये शिकायतें हैं, तो लोकपाल ऐप आता है केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्रालय के अंतर्गत बच्चों, ठीक है। जल्दी से देखो, सेबी का सारथी है ना, सारथी सेबी का यानी स्टॉक एक्सचेंज के बारे में सब छोटी से छोटी चीजें आपको उपलब्ध कराएगा बच्चों। दूसरा है डिजिटल संसद ऐप, लोकसभा सचिवालय ना कि राज्यसभा सचिवालय, और आपको संसद की कार्रवाई की जानकारी उपलब्ध कराएगा बच्चों। किसान मोबाइल ऐप, किसान क्योंकि किसानों को मौसम संबंधी चीजों से दिक्कत होती है, है ना, अगर उन्हें पहले से पता ना हो तो क्या है बच्चों, मौसम उनकी फसलों का बहुत नुकसान भी कर सकता है। अगर आदमी को पता है कि मेरी जो फसल है वह पड़ी हुई है खेत में और रात में बारिश होगी तो उसे लेके आ जाएगा घर, लेकिन उसे पता ही नहीं है कि बारिश भी हो सकती है, तो क्या है वो वहीं पड़ी रहेगी, भीगेगी, खराब होगी। तो इसलिए आईआईटी रुड़की ने ये किया है लॉन्च बच्चों, किसान मोबाइल ऐप। और लोकपाल ऐप है केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्रालय का। मनरेगा को और अधिक ट्रांसपेरेंट बनाना इसका उद्देश्य है, मनरेगा को बच्चों, ठीक है, और अधिक ट्रांसपेरेंट बनाना इसका उद्देश्य है। अगला क्वेश्चन गरुड़ ऐप बच्चों, गरुड़ ऐप, गरुड़ है बच्चों देखो भारतीय निर्वाचन आयोग यानी election commission of India ECI की है गरुड़ ऐप। चुनावी कार्यों में तेजी और बच्चों पारदर्शिता लाने के लिए जितने भी वोटर सेंटर हैं, वोटिंग सेंटर्स हैं, उनकी डिजिटल मैपिंग करना, यानी डिजिटली उनको मैपिंग का मतलब उनका एक सिस्टम पूरा क्या है आपके किसमें मिल जाए बच्चों, जैसे मैपिंग है ना रास्तों की, तो आपको फिर कहां दिखाई देती है, वो गूगल मैप में दिखाई दे जाती है। तो ऐसे ही डिजिटल मैपिंग एक तरह से उनको डिजिटाइज करना जितने भी वोटिंग सेंटर्स हैं, यह है गरुड़ ऐप का उद्देश्य। किसका? गरुड़ ऐप का उद्देश्य है बच्चों, ठीक है, गरुड़ ऐप का। दिशांक बहुत महत्वपूर्ण है बच्चों, कर्नाटक सरकार है और इसका मतलब है भूमि रिकॉर्ड आसानी से डिजिटल फॉर्म में मिल जाए। दिशांक बच्चों, कर्नाटक का भूमि का जो, जो रिकॉर्ड है वो डिजिटाइज उसे करना है, डिजिटल फॉर्म में उसे लेके आना, क्योंकि ना बहुत सारे अभी आप देखोगे जो भूमि वगैरह के क्या है दस्तावेज हैं, जो डॉक्यूमेंट्स हैं, वो इतने पुराने पुराने हैं ना जमीन के कि वो दिखते ही नहीं है ढंग से, ना वो देख ही नहीं पाते, ऐसे डर लगता है कि फट ना जाए। तो ये जो दिशांक ऐप है उसमें काम करेगा। तो ये बच्चों दिशांक ऐप, किसान मोबाइल ऐप, आईआईटी रुड़की, किसानों को मौसम संबंधी जानकारी उपलब्ध कराना, लोकपाल ऐप, केंद्रीय ग्रामीण विकास और बच्चों पंचायती राज मंत्रालय, मनरेगा को और अधिक ट्रांसपेरेंट बनाना, गरुड़ ऐप जो है भारतीय निर्वाचन आयोग का है, तो ये जो चुनावों का जो कार्य है वो तेजी लाना, उसमें उसमें ट्रांसपेरेंसी लाना और मतदान केंद्रों की डिजिटल जो भी वोटिंग सेंटर्स हैं उनकी डिजिटल मैपिंग करना बच्चों। और दिशांक ऐप जो है कर्नाटक सरकार का है, भूमि रिकॉर्ड की आसान डिजिटल उपलब्धता सुनिश्चित कराना।
एसिग्मा, एसिग्मा बड़ी महत्वपूर्ण है बच्चों। एसिग्मा देखो, आर्मी सिक्योर इंडिजेनस बच्चों, इंडिजेनस है ना, और मैसेजिंग एप्लीकेशन, मैसेजिंग एप्लीकेशन ये है एसिग्मा, यानी आर्मी के लिए। अब देखो आर्मी अगर किसी और देश की जो मैसेजिंग, जो मैसेज करने वाली सेवाएं हैं उनकी जो है क्या करेगी, उन्हें यूज करेगी, तो क्या दिक्कत हो सकती है उसमें? कोई देश हमारी जो सिक्योर इंफॉर्मेशन है उसका दुरुपयोग कर सकता है ना, उसे हमारी सिक्योर इंफॉर्मेशन लीक हो सकती है। इसलिए आर्मी के लिए एक अपने खुद की, अपने देश की एक मैसेज ऐप बनाई गई है बच्चों, भारतीय सेना ने बनाई army secure indigenous messaging application, ठीक है, army secure indigenous messaging application. तो ये एक मैसेजिंग ऐप है जिसमें कई स्तर पे क्या होता है बच्चों, कई स्तर पे इसमें ना, कई लेवल पे क्या होता है, सिक्योरिटी होती है। इसको ट्रैक भी कर सकते हैं कि भाई कहीं पे कोई लीकेज वगैरह तो इसमें नहीं है, ठीक है। सिग्मा हो गई यहां की बच्चों। माई पोर्ट ऐप केंद्र सरकार का है। जो पोर्ट है बच्चों, जितने भी बंदरगाह हैं उनका ऑपरेशन सही से हो रहा है या नहीं, उनके ऑपरेशन में ट्रांसपेरेंसी है या नहीं, उनके संचालन में क्या बच्चों ट्रांसपेरेंसी यानी पारदर्शिता है या नहीं, इसके लिए माई पोर्ट ऐप लेकर आया है केंद्र सरकार। क्योंकि पोर्ट किसके अंडर में है, पोर्ट जितने भी हैं सब केंद्र सरकार के अंडर में है, तो पोर्ट के लिए ऐप भी कौन लेकर आएगा, केंद्र सरकार लेकर आएगी बच्चों पोर्ट के लिए ऐप। गरुड़ ऐप भारतीय निर्वाचन आयोग की है, ठीक है। वोटिंग सेंटर्स की डिजिटल मैपिंग करना इसका उद्देश्य है, ध्यान रखना है बच्चों। चुनावी कार्यों में तेजी लाना इसका उद्देश्य है। दिशांक ऐप कर्नाटक सरकार का है। भूमि के पूरे रिकॉर्ड को डिजिटाइज करना जिससे आसानी से वो उपलब्ध रहे बच्चों। एसिग्मा भारतीय सेना की है। Army secure indigenous messaging application है ना, यानी आर्मी के लिए जो एक एप्लीकेशन बनी है खुद के लिए मैसेजिंग वगैरह के लिए यूज करने के लिए, ठीक है, तो वो है एसिग्मा। और माई पोर्ट ऐप किसकी है, केंद्र सरकार की है, है ना बच्चों। जल जीवन मिशन ऐप, जो जल जीवन मिशन चला हुआ है उसको और अधिक ट्रांसपेरेंट और उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी, अकाउंटेबिलिटी यानी जवाबदेही, अगर कहीं पे वो जो है बच्चों कहीं पे सफल नहीं हो पा रहा है तो लोगों की जवाबदेही निर्धारित करने के लिए ये जल जीवन मिशन ऐप लॉन्च किया प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा, है ना। ये लॉन्च किया गया प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा बच्चों, जल जीवन मिशन ऐप जो है। फिश वाले बहुत महत्वपूर्ण है बच्चों, बहुत महत्वपूर्ण फिश वाले ऐप इस असम सरकार का है। मछली पालक जो हैं वो सीधे बच्चों इस ऐप के माध्यम से जो मछली पालन से संबंधित जितनी भी चीजें हैं उनकी खरीद और फरोख्त कर सकते हैं, यानी खरीद सकते हैं, उनकी बिक्री कर सकते हैं। फिश वाले ऐप असम सरकार की है, ठीक है, यानी बिचौलियों से मुक्ति उन्हें यहां पे मिल जाएगी। तो फिश वाले ऐप असम की है। जल जीवन मिशन ऐप किसने, पीएम मोदी ने की है लॉन्च बच्चों। असिग्मा भारतीय सेना की है। माई पोर्ट ऐप केंद्र सरकार की है। पोर्ट्स का संचालन जो है वो क्या हो और ज्यादा ट्रांसपेरेंट तरीके से हो, इसलिए माई पोर्ट ऐप लाई गई बच्चों। जल जीवन मिशन ऐप जल जीवन मिशन में और अधिक अकाउंटेबिलिटी है ना, उसे और अधिक ट्रांसपेरेंट करने के लिए पीएम मोदी ने लॉन्च की। फिश वाले ऐप असम सरकार की है और असम सरकार ने क्यों लॉन्च किया बच्चों? कि बिचौलियों से मुक्ति मिले और अपने जो भी उनका सामान है, चाहे मछली चाहे मछली बेचनी है वो उन्हें, है ना, क्योंकि उसमें मछली पालन में उत्पाद क्या है, प्रोडक्ट क्या निकल के आता है, मछलियां, तो उनका उचित मूल्य उन्हें मिल सके बच्चों। ये है फिश वाले ऐप। आया है Y break app, Y break app, और वाई का मतलब है योगा, यानी योगा के लिए ब्रेक बच्चों। अब योगा जो है इस पे जोर देता है हमारा आयुष मंत्रालय, है ना, आयुष मंत्रालय जो बच्चों है ना, आयुष जो मंत्रालय है ये योगा पे जोर देता है। तो बच्चों लोगों को तनाव मुक्त रखने के लिए योग के महत्व के बारे में बताना और मतलब वो पांच मिनट के लिए ब्रेक लेके योगा करें, कहां, जहां वो काम कर रहे हैं वहीं पे, इसके लिए ये ऐप बनाया गया वाई ब्रेक ऐप। किसका है? केंद्रीय आयुष मंत्रालय का है बच्चों। ई रूपी, ई रूपी बच्चों केंद्र सरकार के वाउचर्स हैं ये वाउचर, जैसे केंद्र सरकार की किसी स्कीम के तहत किसी को कुछ पैसे दिए जाने हैं। कई बार ऐसा होता है कि किसी आदमी का अकाउंट भी नहीं है, उसे पैसे कैसे दोगे, नगद तो सरकार देती नहीं है, तो एक वाउचर टाइप देती है ना, जैसे पहले मिलते थे ना, अभी भी आप कहीं पे शॉपिंग करने जाते हो ना, तो शॉपिंग करने में आपको वाउचर मिलते हैं कि जी आगे आप ना, अगर ये पांच सौ रुपए का वाउचर है, अगर आप आगे आओगे तो ये पांच सौ रुपए जो है आपके अगले बिल से कट हो जाएंगे अगर आप ये वाउचर हमें लाते हो, यानी उसकी कीमत कितनी होगी, पांच सौ रुपए होगी। तो ऐसे एक वाउचर जो है उपलब्ध कराया जाएगा बच्चों। तो जितनी विभिन्न सेवाएं हैं, अगर उसके पास नहीं है कोई बैंक अकाउंट वगैरह कुछ भी, तो भी सीधे उस वाउचर को वो ले जाके दिखाएगा और उस वाउचर से जिस आदमी को वो वाउचर देगा या जिस संस्था को देगा या जिस हॉस्पिटल को देगा, उसके खाते में सीधे पैसे आ जाएंगे। तो ये है ई रूपी वाउचर, ठीक है बच्चों, ये है ई रूपी वाउचर बच्चों। नमस्ते योग ऐप, तो योग के बारे में बच्चों ये भी आयुष मंत्रालय का है। देखो योगा वाई ब्रेक ऐप भी आयुष मंत्रालय का है, तो और ये भी नमस्ते योग ऐप भी। नमस्ते का क्या है बच्चों, नमस्ते का मतलब क्या है कि भाई किसी से आप मिलोगे सबसे पहले तो एक तरह से उसके इंट्रोडक्शन से पहले आप नमस्ते करोगे ना, किसी इंट्रोडक्शन से पहले, तो यानी योगो योग से लोगों को जो इंट्रोड्यूस कराया जाएगा, योग के बारे में जो लोगों को जागरूक कराया जाएगा, इसके लिए है नमस्ते योग ऐप बच्चों, ठीक है, नमस्ते योग ऐप। और ये ये वाई ब्रेक जो है कि भाई अगर आप अगर आप पांच मिनट का ब्रेक लेके योगा करते हैं तो वो किस तरह से आपको टेंशन मुक्त, तनाव मुक्त रखने में मदद करेगा, ये इससे संबंधित है बच्चों, ठीक है। <coughs> चलो मानस ऐप, मानस जो है प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार, हमारे एक प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर होते हैं भारत सरकार के बच्चों। मानस का मतलब पहले देखो मेंटल हेल्थ यानी मानसिक स्वास्थ्य, एंड नॉर्मलसी ऑगमेंटेशन माने होता है बढ़ावा देना किसी चीज को, ऑगमेंटेशन का मतलब है बढ़ावा देना। तो बच्चों ऐसा सिस्टम जो आपकी मेंटल हेल्थ और नॉर्मलसी यानी जो आप नॉर्मल रहे बिल्कुल, उस चीज को बढ़ावा देता है। कोविड के दौरान जो लोग एबनॉर्मल होना शुरू हो गए, ठीक है, जो मेंटल हेल्थ लोगों की वीक हुई उसे वापस लाने के लिए ये बच्चों यानी प्रत्येक नागरिक के मानसिक स्वास्थ्य को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य है। मेंटल हेल्थ को क्या देना बच्चों, प्रमोट करना, बढ़ावा देना इसका उद्देश्य है। किसका? ये जो मानस ऐप है। कौन सी? मानस ऐप। तो जल्दी देखो, जल जीवन मिशन ऐप पीएम मोदी ने लॉन्च की। जल जीवन मिशन को और अधिक ट्रांसपेरेंट और उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी अकाउंटेबिलिटी लोगों की फिक्स करने के लिए ये किया गया है। फिश वाले ऐप असम सरकार का है, जो फिश उद्योग से संबंधित चीजें हैं बच्चों, है ना, फिश उद्योग से संबंधित जो चीजें हैं उनके लिए है ना, उन्हें खरीद फरोख्त के लिए एक प्लेटफॉर्म है एक तरह का। वाई ब्रेक ऐप बच्चों, योग ब्रेक ऐप जो है वो केंद्रीय आयुष मंत्रालय की है और ये जल जीवन मिशन को, सॉरी, लोगों को तनाव मुक्त रखने के लिए और उन्हें योग के महत्व के बारे में बताने के लिए बच्चों, ठीक है। ई रूपी केंद्र सरकार का है, लाभार्थियों को वाउचर उपलब्ध कराना और उसके तहत वो जिससे वो पेमेंट वगैरह जहां भी उन्हें देना है वो कर पाएंगे, ठीक है। और नमस्ते योग ऐप यानी नमस्ते योग का मतलब है योग से लोगों को इंट्रोड्यूस कराना, उसके बारे में लोगों को जागरूक करना, यह भी आयुष मंत्रालय की पहल है। मानस ऐप जो है, क्योंकि इसका मतलब ही है mental health and normalcy augmentation system, तो ये क्या है बच्चों, प्रत्येक नागरिक के मानसिक स्वास्थ्य को बढ़ावा देना, और ये प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार की पहल है। हमारी सड़क और तामीर तरक्की ऐप दोनों जम्मू कश्मीर की है बच्चों। हमारी सड़क ऐप पर लोग क्या करेंगे, जो सड़क निर्माण में उन्हें कोई शिकायत दर्ज करनी हो, सड़क कहीं पे निर्माण हो रही है बच्चों, कहीं सड़क कहीं पे क्या हुई है, बनाई जा रही है, तो सड़क में आपको लगे कि भाई यहाँ तो सही मटेरियल नहीं लगा रहे, सही बना ही नहीं रहे सड़क ना, तारकोल तो डाल ही नहीं रहे बिल्कुल भी, तो इस तरह की कोई भी शिकायत दर्ज कर सकते हो हमारी सड़क ऐप पर। और तामीर तरक्की बच्चों, तामीर तरक्की, तरक्की मतलब किस, किस तरह से बढ़ रही है कोई परियोजना, कोई प्रोजेक्ट किस तरह से क्या कर रहा है, तरक्की कर रहा है, यानी किस तरह से वो डेवलप हो रहा है बच्चों, तो इसके बारे में जानकारी उपलब्ध जो है कर सकते हो, इसकी प्रगति आप जान सकते हो ऐप के माध्यम से ही, और उसका नाम है तामीर तरक्की। तो तामीर तरक्की ऐप कहां की हो गई, ये भी होगी बच्चों कहां की, ये भी जम्मू कश्मीर की, और हमारी सड़क ऐप भी जम्मू कश्मीर की। सुगम्य भारत ऐप, सुगम्य का मतलब क्या है बच्चों, एक्सेसिबल, यानी सबकी पहुंच में हो, जो सबकी पहुंच में, यानी भारत जो है सबकी पहुंच में हो। पहुंच का मतलब भारत के अंदर जितनी सुविधाएं हैं वो सबके लिए एक्सेसिबल हो, हर कोई आदमी उन तक पहुंच सके, ठीक है। तो क्योंकि जब भी किसी व्यक्ति को या किसी वर्ग को किसी चीज से वंचित रखा जाएगा, है ना, तो वो जो है वो मंत्रालय फिर कौन आता है बीच में, केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय, ministry of social justice and empowerment है। वीरेंद्र कुमार सिंह इसके मंत्री हैं बच्चों, वीरेंद्र कुमार सिंह इसके मंत्री हैं। तो इसके जरिए दिव्यांग और बुजुर्ग अपनी समस्याओं को रजिस्टर कर सकेंगे। अगर उन्हें कोई, देखो दिव्यांग लोगों के लिए भी आसान नहीं है हर जगह तक पहुंच पाना, है ना, हर जगह तक, और बुजुर्ग लोगों के लिए भी, तो उन दोनों को ही क्या ये सुगम्य भारत ऐप के तहत उनकी जो समस्याएं वो रजिस्टर कर पाएंगे और उनका रिड्रेसल फिर ये मंत्रालय उपलब्ध कराएगा, उनका हल ये मंत्रालय उपलब्ध कराएगा बच्चों, ठीक है। चलो ये उपलब्ध कराएगा। चलो मोबाइल ऐप बच्चों, चलो महाराष्ट्र पर्यटन विभाग का है। <coughs> तो बच्चों नागरिकों को बस टिकटों की डिजिटल तथा अग्रिम खरीद की सुविधा देना। बच्चों डिजिटल और अग्रिम खरीद यानी बस टिकट भी आप रेलवे की तरह पहले से खरीद पाएंगे, डिजिटली तरीके, डिजिटल तरीके से खरीद पाएंगे, ठीक है। तो ये कहां की है? ये महाराष्ट्र टूरिज्म डिपार्टमेंट की है। चलो मोबाइल ऐप, चलो मोबाइल ऐप। कंसल्ट ऐप बच्चों, केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने इसे लॉन्च किया है बच्चों। कंसल्ट देखो तो लोगों को सूचना, परामर्श और मार्गदर्शन हेतु विभिन्न क्षेत्रों के विशेषज्ञों के साथ संपर्क उपलब्ध कराना। बहुत सारे क्षेत्र ऐसे हैं जिनके बारे में लोगों को क्या चाहिए, किसी से एडवाइस चाहिए बच्चों, है ना, किसी से कोई इंफॉर्मेशन चाहिए, किसी से क्या चाहिए, कोई गाइडेंस चाहिए। तो उन सब के लिए, उन सब के लिए कि लोगों को कहां से मिले, उस क्षेत्र के स्पेशल जो विशेषज्ञ है ना, जो एक्सपर्ट है, उससे मिलना चाहिए। तो ऐसे विशेषज्ञों से, ऐसे लोगों को जिन्हें जरूरत है किसी परामर्श की, किसी सूचना की, किसी मार्गदर्शन की, उनको वो उपलब्ध करवाना, यानी वो उपलब्ध करवाना ये क्या है, कंसल्ट ऐप, नाम भी इसका ऐसा ही है। तंबाकू छोड़ो ऐप जो है विश्व स्वास्थ्य संगठन का है और बच्चों तंबाकू छोड़ने में मदद करने के लिए, तंबाकू को छोड़ने में मदद करने के लिए तंबाकू छोड़ो ऐप है, ठीक है। तंबाकू को छोड़ने में मदद करने के लिए है तंबाकू छोड़ो ऐप, ध्यान रखना है। हमारी सड़क और तामीर तरक्की दोनों ही किसकी है, दोनों ही जम्मू कश्मीर की है। हमारी सड़क मतलब सड़क से संबंधित कोई शिकायत हो, तामीर तरक्की मतलब कितनी सड़क की किसी प्रोजेक्ट ने कितनी तरक्की कर ली, कितना क्या है बच्चों, कितनी लगभग बनके कंप्लीट हो गई, कितनी बची हुई है, ये सब जानकारी उपलब्ध कराना। सुगम्य भारत ऐप यानी हर व्यक्ति की पहुंच में होना चाहिए भारत और भारत में होने वाली सभी सुविधाएं। तो खासतौर पर दिव्यांग और वृद्ध लोगों से संबंधित ये ऐप है जहां पे लोग अपनी शिकायतों को, कि जो चीजें जो सेवाएं उनके लिए एक्सेसिबल नहीं है आसानी से, उसके बारे में वो क्या कर सकते हैं, अपनी शिकायतों को रजिस्टर कर सकते हैं बच्चों। चलो मोबाइल ऐप जो है महाराष्ट्र पर्यटन जो डिपार्टमेंट है, जो टूरिज्म डिपार्टमेंट है महाराष्ट्र का, वहां की है। और इसमें क्या है, इसमें है बच्चों ये कि अगर आपको पहले कहीं जाना है तो उसका टिकट आप डिजिटल फॉर्म में पहले से ही खरीद सकते हो, ठीक है। अगला है कंसल्ट ऐप, केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने इसे लॉन्च किया है बच्चों। और लोगों को सूचना चाहिए, परामर्श चाहिए, गाइडेंस चाहिए किसी क्षेत्र में, तो उस क्षेत्र के जो एक्सपर्ट लोग हैं उनसे लोगों को वो सूचना या परामर्श या गाइडेंस उपलब्ध करवाना, ये है बच्चों। तंबाकू छोड़ो ऐप WHO की है, लोगों को मदद करेगी तंबाकू छोड़ने में बच्चों, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है आभा ऐप। आभा देखो तो आयुष्मान भारत ऐप है असलियत में, है ना, आयुष्मान भारत ऐप है ये असलियत में। तो राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण यही तो आयुष्मान भारत को लागू कराता है बच्चों। नेशनल हेल्थ अथॉरिटी जो है यही तो आयुष्मान भारत योजना को ये क्या कराता है बच्चों, आयुष्मान भारत योजना को ये क्या है, लागू कराता है। तो स्वास्थ्य रिकॉर्ड, जो हेल्थ रिकॉर्ड है लोगों का, वो मैनेज किया जाएगा। लोगों का एक हेल्थ अकाउंट बनेगा, है ना, आयुष्मान भारत जो हेल्थ अकाउंट है, इसका मतलब ही क्या है, आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट।
हर व्यक्ति का एक हेल्थ अकाउंट होगा जिसके बारे में जानकारी होगी कि इस व्यक्ति को ये बीमारी है, ये परेशानी है, जिसे जरूरत पड़ने पे उसे जल्दी से जल्दी उस तरह का इलाज उपलब्ध कराया जा सके। ठीक है, तो ये स्वास्थ्य रिकॉर्ड के मैनेजमेंट के लिए है आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण यानी नेशनल हेल्थ अथॉरिटी की एक पहल है बच्चों। एक हजार चौसठ भ्रष्टाचार विरोधी ऐप उत्तराखंड की है और बच्चों करप्शन से संबंधित शिकायतें दर्ज करने के लिए है, करप्शन से संबंधित जितनी भी शिकायतें हैं उन्हें दर्ज करने के लिए। कावल उथपी तमिलनाडु की है बच्चों, कावल उथपी पुलिस को इमरजेंसी में अलर्ट भेजने के लिए, पुलिस को इमरजेंसी में अलर्ट भेजने के लिए कावल उथपी ऐप है। कहां की है बच्चों? तमिलनाडु की है। आभा जो है राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण की स्वास्थ्य रिकॉर्ड के मैनेजमेंट के लिए एक हजार चौसठ भ्रष्टाचार विरोधी ऐप उत्तराखंड सरकार की है, भ्रष्टाचार से संबंधित शिकायतें दर्ज करने के लिए कावल उथपी ऐप पुलिस को इमरजेंसी में अलर्ट भेजने के लिए बच्चों। ठीक है, समर्पण पोर्टल हरियाणा का है, घर बैठे अपनी इच्छा के काम के लिए पंजीकरण करना बच्चों, अपनी इच्छा के काम के लिए पंजीकरण करना समर्पण पोर्टल के अंतर्गत आता है, हरियाणा का है। ई गोपाला बहुत महत्वपूर्ण है बच्चों, ई गोपाला ऐप, ई गोपाल है ना, गोपाल यानी भगवान श्री कृष्ण, और भगवान श्री कृष्ण का संबंध किससे है? दूध दही से। तो डेयरी किसानों की मदद के लिए, डेयरी किसानों की मदद के लिए, और नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड, ये नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड की एक पहल है, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की एक पहल है बच्चों। ठीक है, क्या ई गोपाला ऐप जो है, फिर से देखो, आभा आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण की पहल है, नेशनल हेल्थ अथॉरिटी की पहल है बच्चों, और ये जो है स्वास्थ्य रिकॉर्ड का मैनेजमेंट रखेगी, मैनेजमेंट करेगी। ठीक है, एक हजार चौसठ भ्रष्टाचार विरोधी ऐप उत्तराखंड सरकार की है, भ्रष्टाचार से संबंधित शिकायतें इस पर दर्ज कराई जा सकती हैं। कावल उथपी ऐप कहां की है? यह है तमिलनाडु की, पुलिस को इमरजेंसी में अलर्ट भेजने के लिए काम आएगी बच्चों। समर्पण पोर्टल हरियाणा का है, अपने इच्छा के काम के लिए, अपने मनपसंद काम के लिए आप पंजीकरण यानी रजिस्ट्रेशन करा सकते हो। और बच्चों ई गोपाला ऐप है नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड, किस डेयरी किसानों की मदद के लिए। ठीक है, ऑडियो कुंभ, मोहन भागवत जो है बच्चों आरएसएस के चीफ हैं, आपको पता है, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ जो है आरएसएस के चीफ हैं मोहन भागवत, और उन्होंने बच्चों एक ऑडियो कुंभ, इसमें क्या है, जो नेशनल इंपॉर्टेंस की कुछ बुक्स हैं यानी राष्ट्रीय महत्व की, उनको आप फ्री में सुन सकते हो। ऑडियो कुंभ को, जो नेशनल इंपॉर्टेंस की बुक्स हैं उनको फ्री में सुन सकते हो ऑडियो कुंभ ऐप पे बच्चों। ठीक है, चलो प्रूफ ऐप किसकी है? जम्मू कश्मीर की है। तो ये भी क्या करेगी बच्चों, ये भी जो बहुत सारे प्रोजेक्ट चल रहे हैं उनकी निगरानी, उनकी प्रगति की निगरानी के लिए, उनमें कितनी प्रोग्रेस है उसकी सर्विलेंस के लिए ये जो है ये ऐप है बच्चों, प्रूफ ऐप उसकी सर्विलेंस के लिए, ठीक है, ध्यान रहेगा। तो ऑडियो कुंभ मोहन भागवत इस ऐप पर मुफ्त में राष्ट्रीय महत्व की पुस्तकों को सुन सकते हैं। प्रूफ ऐप भी तामीर तरक्की की तरह है ना, तामीर तरक्की की तरह, भाई कितनी तरक्की हो गई किसी प्रोजेक्ट में, है ना। हमारी सड़क ऐप भी कहां की, जम्मू कश्मीर की। तामीर तरक्की भी कहां की, जम्मू कश्मीर की। प्रूफ ऐप भी कहां की है, जम्मू कश्मीर की है बच्चों, कहां की है, जम्मू कश्मीर की है। अमृत वाहिनी, अमृत वाहिनी बच्चों झारखंड में अस्पतालों में बेड की ऑनलाइन बुकिंग, झारखंड में अस्पतालों में बेड की क्या है बच्चों, ऑनलाइन बुकिंग के लिए है अमृत वाहिनी ऐप। दोस्त फॉर लाइफ है सीबीएसई की, दोस्त फॉर लाइफ किसकी ऐप है बच्चों, सीबीएसई की है। जो छात्र हैं और जो उनके गार्जियंस हैं उनको मनोवैज्ञानिक परामर्श, उनको मनोवैज्ञानिक परामर्श की कब ज्यादा जरूरत पड़ी थी बच्चों, जब आया था कोविड मेन, है ना, कोविड जो मेन आया था ना, तब ये दोस्त फॉर लाइफ ऐप जो है ये लॉन्च की गई थी। और मनोवैज्ञानिक परामर्श के लिए किसको, छात्र और उनके अभिभावक यानी गार्जियंस को बच्चों, ठीक है। दोबारा देखो, आभा ऐप राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण जो है वो इसे, उसने इसे लॉन्च किया है और स्वास्थ्य रिकॉर्ड का मैनेजमेंट रखेगा ये। आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट इसकी फुल फॉर्म है। एक हजार चौसठ भ्रष्टाचार विरोधी ऐप उत्तराखंड सरकार की है। कावल उत्पी ऐप बच्चों तमिलनाडु की है। भ्रष्टाचार इसमें नाम में आया हुआ है, इसका मतलब भ्रष्टाचार से संबंधित, करप्शन से संबंधित शिकायतें आप दर्ज कर सकते हो इसमें बच्चों, ठीक है। तमिलनाडु की कावल उत्पी है। आपातकालीन अलर्ट भेज सकते हो, क्या अलर्ट भेज सकते हो बच्चों। समर्पण पोर्टल हरियाणा का है। ई गोपाला ऐप राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड का है बच्चों। ऑडियो कुंभ मोहन भागवत जो है बच्चों उन्होंने लॉन्च किया, जो नेशनल इंपॉर्टेंस की बुक्स हैं उनको आप सुन सकते हो, जो राष्ट्रीय महत्व की पुस्तक है। प्रूफ ऐप जम्मू कश्मीर की है। बहुत सारी जो प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, परियोजनाएं चल रही हैं, उनकी निगरानी आप कर सकते हो, उनकी निगरानी, ठीक है। अमृत वाहिनी ऐप झारखंड की है, अस्पतालों में बेड की ऑनलाइन बुकिंग हो जाएगी बच्चों, ठीक है, बेड की ऑनलाइन बुकिंग। और दोस्त फॉर लाइफ ऐप है बच्चों किसकी, सीबीएसई की। चलो, Aadhaar face RD app, Aadhaar face RD, आपको फेस को रीड करके ये ऐप आपका पूरा जो आधार है ना उसका डेटा ले लेगी। अभी आपको क्या जरूरत पड़ती है, बायोमेट्रिक की। अभी आपको बायोमेट्रिक की जरूरत पड़ती है बच्चों हर चीज के लिए। यानी आधार फेस आरडी का मतलब है आपके चेहरे को प्रमाणीकरण, आपके चेहरे के प्रमाणीकरण के लिए, आपके चेहरे के ऑथेंटिकेशन के लिए, आपके चेहरे से ही आपका पूरा डेटा आ जाएगा, बायोमेट्रिक की जरूरत इसमें पड़ेगी नहीं बच्चों। ईवी मित्र ऐप, ईवी का मतलब है इलेक्ट्रिक व्हीकल मित्र ऐप बच्चों, बेस्कॉम नाम की कंपनी है और बच्चों इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग के स्टेशन की जानकारी देगा ये ईवी मित्र ऐप। यानी इलेक्ट्रिक व्हीकल आपके पास है तो आपका मित्र है ये ऐप। क्यों? क्योंकि आपको कहां पे मिलेगा इलेक्ट्रिक व्हीकल का चार्जिंग स्टेशन, ये जानकारी उपलब्ध कराएगा बच्चों। ये जानकारी है ना 14,400 है ना, one double four double zero Andhra Pradesh सरकार का है। और बच्चों सरकारी कर्मचारियों के भ्रष्टाचार के खिलाफ, सरकारी कर्मचारियों को जो भ्रष्टाचार है उसके खिलाफ शिकायत अगर आपको करनी है तो ये बच्चों, ठीक है। तो ये आधार फेस आरडीएफ बच्चों यूआईडीएआई की है, unique identification authority of India, चेहरे को प्रमाणीकरण के लिए है, आपके फेस को ऑथेंटिकेट करने के लिए है। ईवी मित्र ऐप बच्चों बेस्कॉम कंपनी की ये लॉन्च किया है इसने इस ऐप को, और इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन की जानकारी देने के लिए one double four double zero app Andhra Pradesh सरकार का है, सरकारी कर्मचारियों के भ्रष्टाचार के खिलाफ बच्चों। बीच विजिल ऐप गोवा सरकार का है। और बच्चों समुद्र तटों का जो बीचेस हैं उनका बच्चों ये क्या करेगा, ओवरऑल मैनेजमेंट करेगा, ठीक है। और जिससे फायदा क्या होगा, जो पर्यटक वगैरह है ना, जो टूरिस्ट हैं, उनको जिनसे उनको इससे मदद मिलेगी। तो जो ओवरऑल जो बच्चों क्या किया जाएगा, मैनेजमेंट किया जाएगा किसका, बीचेस का, वो गोवा सरकार बीच विजिल ऐप लेके आई है, है ना, बीच जन निगरानी ऐप, ये भी जम्मू कश्मीर की है बच्चों। ये शिकायतें ऑनलाइन दर्ज करने में मदद करेगा बच्चों। अगर जम्मू कश्मीर में कोई भी सरकारी योजना चल रही है उसमें कोई भी दिक्कत है तो इस सरकारी योजनाओं की लिए जन निगरानी ऐप है ना, जन भागीदारिता ऐप भी वहीं की है, जन भागीदारिता ऐप भी बच्चों, जन भागीदारिता पोर्टल भी, जन भागीदारी ये भी है ना, तामीर तरक्की भी वहीं का था, है ना, तामीर तरक्की भी वहीं का था बच्चों, है ना। इसमें कोई भी प्रोग्रेस किसी प्रोजेक्ट की आपको पता चल जाती थी। हमारी सड़क में जो स्पेशली सड़क से संबंधित है, अगर सड़क से संबंधित शिकायत है, केवल सड़क से संबंधित, तो हमारी सड़क ऐप में बच्चों, ठीक है। और अगर प्रूफ ऐप, वो भी क्या था, किसी भी जो बच्चों प्रोजेक्ट में अगर आपको कुछ दिक्कत लग रही है तो वहां शिकायत कर सकते थे, और जन निगरानी ऐप में भी आप कर सकते हो, ठीक है, जन निगरानी ऐप में भी वो कर सकते हो। फिट इंडिया ऐप केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने फिट इंडिया फिटनेस के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए बच्चों केंद्रीय खेल मंत्री और युवा मामलों का जो मंत्रालय जिनके पास है अनुराग ठाकुर, उन्होंने fit India app, my parking app बच्चों, तो वाहन पार्किंग की ऑन स्पॉट और एडवांस बुकिंग डिजिटल तरीके से उपलब्ध कराता है, सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने इसे लॉन्च किया। माई पार्किंग ऐप है ना, सूचना और प्रसारण मंत्रालय के मंत्री भी कौन है, अनुराग ठाकुर ही हैं। तो ये उनका नाम भी आ सकता है कि भाई किसने लॉन्च किया, किसको, माई पार्किंग ऐप को, अनुराग ठाकुर या सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय, अनुराग ठाकुर या सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय बच्चों। बीच विजिल ऐप गोपा, गोवा सरकार की है। समुद्र तटों का क्या किया जाएगा, ओवरऑल मैनेजमेंट इसमें देखा जाएगा बच्चों। जन निगरानी ऐप जम्मू कश्मीर की है, सरकारी योजनाओं से संबंधित कोई भी शिकायत दर्ज आपको यहां पे करने को मिल सकती है। फिट इंडिया ऐप केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर की है बच्चों, खेल के प्रति लोगों को ज्यादा जागरूक करने के लिए, ठीक है। और माई पार्किंग ऐप वाहन पार्किंग की आप ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हो, ठीक है, ऑन साइट बुकिंग भी कर सकते हो, यानी जाने के बाद भी कर सकते हो, पहले भी कर सकते हो, तो वो भी।
सूचना और प्रसारण मंत्रालय। योग्यता है बच्चों, <laughs> ग्रामीण क्षेत्रों में युवाओं को कौशल आधारित व्यवसायिक शिक्षा प्रदान करना। कॉमन सर्विस सेंटर्स बने हुए हैं कुछ, जिन्हें हम कहते हैं सीएससी। तो वो योग्यता के अनुसार बच्चे को क्या उपलब्ध कराएंगे बच्चों? कौशल आधारित यानी स्किल बेस्ड। वो क्या कराएंगे बच्चों? स्किल बेस्ड प्रोफेशनल कोई शिक्षा उन्हें प्रदान की जाएगी बच्चों, है ना, कोई प्रोफेशनल शिक्षा। तो वो जो है योग्यता ऐप है। और शैली ऐप है केरल सरकार का। शैली, शैली का मतलब जीवन शैली, तो जीवन शैली से जुड़ी बीमारियां जो है ना बच्चों, उनका निवारण करना, जीवन शैली से जुड़ी बीमारियों का निवारण करना, यह केरल सरकार का है शैली ऐप, ठीक है। देखो अमृत वाहिनी झारखंड अस्पतालों में बेड की ऑनलाइन बुकिंग के लिए। दोस्त फॉर लाइफ सीबीएसई की है, छात्रों और अभिभावकों के लिए विशेष मनोवैज्ञानिक परामर्श इसमें दिया जाएगा। आधार फेस आईडी, आपके फेस से ही आपका क्या होगा बच्चों, आधार का ऑथेंटिकेशन हो जाएगा। ईवी मित्र ऐप इलेक्ट्रिक व्हीकल्स वालों का मित्र है ये, बेस्कॉम कंपनी का है, इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन की जानकारी देगा। चौदह चार सौ ऐप आंध्र प्रदेश सरकार के बच्चों, सरकारी कर्मचारियों के भ्रष्टाचार के खिलाफ शिकायत के लिए। बीच विजिल ऐप गोवा सरकार का है, समुद्र तटों का क्या करेगा ये, समग्र क्या करेगा, मैनेजमेंट करेगा बच्चों। जन निगरानी ऐप कहां की है, जम्मू कश्मीर की है। फिट इंडिया ऐप किसने लॉन्च की है, <laughs> केंद्रीय खेल मंत्री जो है हमारे अनुराग ठाकुर। और बच्चों फिटनेस के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए। और माई पार्किंग ऐप किसकी है, सूचना और प्रसारण मंत्रालय या अनुराग ठाकुर, कुछ भी नाम आ जाए। वाहन पार्किंग की ऑन स्पॉट और एडवांस बुकिंग डिजिटल तरीके से। योग्यता ऐप बच्चों युवा जो हैं उनको कौशल आधारित शिक्षा प्रदान करना, कॉमन सर्विस सेंटर्स के तहत ये लागू की जाएगी। और बच्चों शैली ऐप है केरल सरकार की। आयु कर्नाटक सरकार का है, योग और ध्यान के माध्यम से पुरानी बीमारियों को दूर करना बच्चों, पुरानी बीमारियों को। आयु एक दिशांक भी था, भूमि के रिपोर्ट को, भूमि के रिकॉर्ड को बच्चों डिजिटाइज करना, वो भी दिशांक भी इन्हीं का था। बाल रक्षा मोबाइल ऐप केंद्रीय आयुष मंत्रालय का है बच्चों, आयुर्वेद के माध्यम से बच्चों में होने वाले रोगों के निवारण के लिए, जो बच्चों में रोग होते हैं, ठीक है, बच्चों में जो रोग होते हैं बच्चों, उसके निवारण के लिए <laughs> ये बाल रक्षा मोबाइल ऐप लॉन्च की गई है, ठीक है। लकी बिल ऐप बहुत महत्वपूर्ण है, केरल सरकार का है। जैसे शैली ऐप भी कहां की थी, केरल सरकार की, जीवन शैली से संबंधित बीमारियों के लिए। वैसे ही जीएसटी में जो चोरी वगैरह होती है ना, उसको रोकना और लोगों को पक्के बिल मांगने के लिए एनकरेज करना, है ना, जीएसटी में जो चोरी होती है उसको रोकना और पक्के बिल मांगने के लिए प्रोत्साहित करना। स्केल ऐप बहुत महत्वपूर्ण है बच्चों, बहुत महत्वपूर्ण है स्केल ऐप। देखो skill certification assessment for leather employees, जो चमड़ा उद्योग में बच्चों लोगों के लिए रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना, रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना किसके लिए बच्चों, चमड़ा उद्योग में। और ये क्योंकि इसके लिए क्या किया जाएगा, उन्हें ट्रेनिंग की जाएगी एक तरह से ना, इन्हें क्या दी जाएगी, एक तरह से ट्रेनिंग दी जाएगी। तो एक केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने, जो शिक्षा मंत्री यानी शिक्षा दी जाएगी उन्हें, शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने इसे लॉन्च किया था बच्चों। जलदूत ऐप बहुत महत्वपूर्ण है बच्चों, कुओं में जल स्तर का पता लगाना, देश भर के गांवों में है ना, जितने भी गांव हैं उसमें जलदूत ऐप के माध्यम से है ना क्या किया जाएगा, कुआं में कितना पानी है बच्चों, कितना पानी है, ठीक है बच्चों, उसका पता लगाना। और आब प्रहरी मोबाइल ऐप दिल्ली आईआईटी दिल्ली का है। आब प्रहरी शहरी क्षेत्रों में जो जल जमाव की समस्या है, जल एक जगह इकट्ठा हो जाता है, उसके लिए है आब प्रहरी ऐप। कौन सी? आब प्रहरी बच्चों। आयु कर्नाटक सरकार का योग और ध्यान के माध्यम से पुरानी बीमारियां समाप्त करना। बाल रक्षा मोबाइल ऐप जो है बच्चों केंद्रीय आयुष मंत्रालय की है। आयुर्वेद के माध्यम से जो बच्चों में बीमारियां होती हैं उनका निराकरण करना, उन्हें दूर करना। लकी बिल ऐप केरल सरकार का है। जीएसटी में बच्चों जो चोरी होती है वो कब नहीं होगी, जब आदमी पक्का बिल मांगना शुरू कर देगा, तो पक्के बिल के लिए लोगों को ये प्रोत्साहित करेगा बच्चों, है ना। स्केल ऐप क्या है? Skill certification assessment for leather employees. केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने लॉन्च किया। रोजगार के बच्चों चमड़ा क्षेत्र में और जो उपलब्ध कराना अवसर और कौशल का विकास करना, जो उसमें काम कर रहे हैं लोग उनके स्किल डेवलप करना बच्चों, उनका स्किल डेवलपमेंट के लिए काम करना, ये स्केल ऐप का काम है। जलदूत ऐप ग्रामीण विकास मंत्रालय, क्योंकि गांव में ही अब कुएं आपको मिलेंगे, शहर में तो कुओं से पानी आपको भरता हुआ कोई मिलेगा नहीं, तो कुओं को बच्चों जल स्तर का पता लगाना कि उसमें वाटर लेवल क्या है, वाटर लेवल उसमें क्या है बच्चों। और आब प्रहरी है शहरी क्षेत्रों में <coughs> जल जमाव की समस्या। ई सरकार और ई नगर बच्चों गुजरात की है, ज्यादा जानकारी की जरूरत नहीं है, एक दो बार देख लेना। प्रगति ऐप जीवन बीमा निगम की है, एलआईसी की बच्चों। प्रगति ऐप अपने एजेंट वगैरह को ना सब चीजों से, सब चीजों के बारे में क्या क्या चीजें जरूरी हैं किसी उसके लिए, ये ये जानकारी उपलब्ध कराती है बच्चों। ये कौन सी? प्रगति ऐप। अपना कांगड़ा, कांगड़ा हिमाचल प्रदेश में है तो वहीं की होगी। और कॉल योर कोप, ये थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है। कॉल योर कॉप, कॉप यानी कि अपने भाई पुलिस को बुलाने के लिए कॉल योर कॉप है नागालैंड की। कहां की? नागालैंड की है। कहां की बच्चों? नागालैंड की। चलो अब आपको जब भी पढ़ना है ना इस वीडियो को दोबारा देखना है तो आप यहां से देखोगे, केवल सात आठ मिनट में पूरा रिवीजन हो जाएगा। इसे काट के भी डलवा दूंगा मैं वैसे, है ना, लेकिन ये सात आठ मिनट में आपको दो चार बार और देखनी है। थोड़ा महत्वपूर्ण टॉपिक भी है और थोड़ा सा जो है नया है, कुछ ऐप इसमें बहुत नहीं है बच्चों, ठीक है। चलो तो जल्दी से देखते हैं, जल्दी से इस, एक बार इसका रिवीजन कर लेते हैं बच्चों, है ना। 2021-22 में जो शुरू किए गए मोबाइल ऐप हैं, पहला देखो सारथी, सारथी सेबी, सेबी का सारथी ध्यान रखना है, ठीक है। सेबी का सारथी है जो बताएगा इन्वेस्टर्स को, सब चीजों के बारे में, हर बारीकी के बारे में जो शेयर मार्केट में होती है बच्चों, ठीक है। चलो, डिजिटल संसद ऐप लोकसभा सचिवालय, राज्यसभा नहीं लोकसभा सचिवालय और लोगों को बच्चों संसद की कार्रवाई के बारे में जानकारी प्रदान करेगा। किसान मोबाइल ऐप जो है आईआईटी रुड़की की है बच्चों, मौसम संबंधी जो समस्याएं हैं, मौसम संबंधी हाल देगा ये किसानों को बच्चों, है ना। तो ये कौन सी किसान जो मोबाइल ऐप है वो आईआईटी रुड़की ने लॉन्च किया, किसानों को कृषि और मौसम संबंधी जानकारी उपलब्ध कराएगा। लोकपाल ऐप बच्चों केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्रालय जो मनरेगा स्कीम को लेकर बच्चों, मनरेगा स्कीम को लेकर जितनी शिकायतें हैं उनके लिए, और बच्चों इसको और अधिक ट्रांसपेरेंट इस स्कीम को बनाने के लिए ध्यान रखना है। गरुड़ ऐप भारतीय निर्वाचन आयोग का है, चुनावी कार्य में तेजी लाने का काम करेगा। साथ में बच्चों जितने भी वोटिंग सेंटर्स हैं उनकी डिजिटल मैपिंग करेगा, उन्हें डिजिटाइज करेगा, ठीक है। दिशांक ऐप कर्नाटक सरकार का, कहां का? कर्नाटक। भूमि रिकॉर्ड की आसान डिजिटल उपलब्धता सुनिश्चित कराएगा, है ना, यानी भूमि रिकॉर्ड को डिजिटल तरीके से आसानी से उपलब्ध कराया जाए ये सुनिश्चित कराएगा। एसिग्मा बच्चों जिसका नाम है army secure indigenous messaging application, army जो है, आर्मी के लिए बच्चों एक अलग से क्या है, ये एक मैसेजिंग ऐप है ताकि जो हमारी सेंसिटिव जानकारी है वो दुश्मन लोगों को लीक ना हो जाए, ठीक है। माई पोर्ट ऐप केंद्र सरकार का है, पोर्ट के संचालन में और अधिक पारदर्शिता लाने के लिए, और अधिक क्या लाने के लिए बच्चों, पारदर्शिता यानी कि और अधिक ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए। अगला क्वेश्चन है जल जीवन मिशन ऐप पीएम मोदी ने लॉन्च किया, किसने? पीएम मोदी ने। और बच्चों जल जीवन मिशन को और अधिक पारदर्शी बनाना और उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी लोगों की फिक्स करना, ठीक है, है ना बच्चों। फिश वाले ऐप असम सरकार का है, तो मछली पालक ना बिना बिचौलियों की मदद के खरीद फरोख्त कर सकते हैं अपने उद्योग से संबंधित सारी चीजों की, वो फिश वाले ऐप है। कौन सा? फिश वाले ऐप। वाई ब्रेक ऐप जिसे योग ब्रेक भी कहते हैं, आयुष मंत्रालय का है बच्चों, तनाव मुक्त रखने के लिए जो जहां आप काम कर रहे हो पांच मिनट वहीं योग का ब्रेक लेना है, कैसे लेना है ये बताता है ये वाई ब्रेक ऐप। ई रूपी बच्चों केंद्र सरकार के वाउचर हैं, जो किसी स्कीम में बेनिफिशियरी लोग हैं वो इसका फायदा उठा सकते हैं, ठीक है, वो इसका फायदा, वो इसके माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। कौन बच्चों? ई रूपी वाउचर के माध्यम से। नमस्ते योग ऐप यानी किसी चीज से इंट्रोड्यूस कराना, जब नमस्ते आप करते हो सबसे पहले किसी से मिलते हो तो यानी योग के बारे में लोगों को इंट्रोड्यूस किया जाएगा योग से, लोगों को जागरूक कराया जाएगा योग से, तो ये आयुष मंत्रालय की पहल है बच्चों। मानस ऐप, मानस की फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए, mental health and normalcy augmentation system. प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार जो है भारत के बच्चों, प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार, उन्होंने इसे लॉन्च किया था, जो मानसिक स्वास्थ्य है उसको बढ़ावा देने के लिए। हमारी सड़क बच्चों है ना, सड़क निर्माण में अगर कोई गड़बड़ है तो उसके बारे में शिकायत कर सकते हो जम्मू कश्मीर में। तामीर तरक्की ऐप बच्चों, अगर आपकी कोई प्रोजेक्ट के बारे में जानकारी कहीं अधूरी है तो उस प्रोजेक्ट के बारे में जानकारी आप पा सकते हो तामीर तरक्की।
ऐप के माध्यम से, ठीक है बच्चों। सुगम्य भारत ऐप, भारत सबके लिए एक्सेसिबल होना चाहिए, तो केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय बच्चों, है ना, दिव्यांग और बुजुर्ग अपनी समस्याएं जहां वो आसानी से नहीं जा पाते, जिन सुविधाओं का फायदा नहीं उठा पाते, उनके बारे में अपना दर्ज कर सकते हैं, जिससे सब चीजें उनके लिए भी एक्सेसिबल हो बच्चों। चलो मोबाइल ऐप, है ना, महाराष्ट्र पर्यटन विभाग ने बस टिकटों की आप क्या कर सकते हो, एडवांस में बुकिंग कर सकते हो, उन्हें खरीद भी सकते हो, तो यह है महाराष्ट्र पर्यटन विभाग का। कंसल्ट ऐप बच्चों, केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री जो नितिन गडकरी हैं, अगर किसी व्यक्ति को कहीं सूचना चाहिए, कोई परामर्श चाहिए, कोई गाइडेंस चाहिए, तो किस क्षेत्र में गाइडेंस चाहिए, उसी क्षेत्र के विशेषज्ञों से उन्हें गाइडेंस दिलवाई जाएगी, है ना। तो ये जो है बच्चों, ये किसने लॉन्च किया है कंसल्ट ऐप? केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने। तंबाकू छोड़ो ऐप विश्व स्वास्थ्य संगठन की पहल है, तंबाकू छोड़ने में मदद करेगा लोगों को। आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट बच्चों, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण जो है, और इसमें जो मैनेजमेंट, जो उनका हेल्थ एक अकाउंट क्रिएट किया जाएगा लोगों का, और उनका यानी कि स्वास्थ्य जो है उसके रिकॉर्ड के मैनेजमेंट के लिए है, ठीक है। एक हजार चौसठ भ्रष्टाचार विरोधी ऐप उत्तराखंड सरकार की है, भ्रष्टाचार से संबंधित शिकायतों को दर्ज करने के लिए। कावल उत्फी कहां की है? तमिलनाडु की है। क्या करेगी? पुलिस को आपातकालीन अलर्ट भेजेगी बच्चों, है ना, पुलिस को। समर्पण पोर्टल हरियाणा का है, अपने घर बैठे अपने मर्जी के काम के लिए आपको अगर रजिस्ट्रेशन कराना है, समर्पण पोर्टल से आप करा सकते हो। ई गोपाला ऐप है राष्ट्रीय डेयरी विकास board, national dairy development board, और ई गोपाला किसान जो है, डेयरी किसान, उनकी मदद करने के लिए है बच्चों <laughs> ई गोपाला ऐप। ऑडियो कुंभ मोहन भागवत जो है आरएसएस के चीफ, उन्होंने लॉन्च किया। और राष्ट्रीय महत्व की बहुत सारी पुस्तकें जो है इंपॉर्टेंस की हैं, जो नेशनल इंपॉर्टेंस की, वो आप सुन सकते हो इसमें, है ना, उसमें सुन सकते हो मुफ्त में। प्रूफ ऐप है जम्मू कश्मीर का, जैसे बच्चों आपका था एक, है ना, यानी प्रगति की निगरानी, जैसे आपका तामीर तरक्की ऐप था वैसे ही प्रूफ ऐप भी है, वैसे ही जम्मू कश्मीर का। अमृत वाहिनी ऐप झारखंड का है, अस्पतालों में बेड की ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हो अमृत वाहिनी बच्चों, ठीक है। दोस्त फॉर लाइफ सीबीएसई का है, जब बहुत ज्यादा था कोविड तो लोगों को, बच्चों को और उनके अभिभावक यानी गार्जियंस को ये उपलब्ध कराता था। क्या बच्चों ये उपलब्ध कराता था, है ना, ये साइकोलॉजिकल जो एक मतलब एडवाइस है ना, मेंटल एडवाइस एक जो है वो उपलब्ध कराने का काम करता था ये सीबीएसई, ठीक है बच्चों। आधार फेस आरडी ये है unique identification authority of India का, आप चेहरे को कैसे ऑथेंटिकेट कर सकते हो उसके लिए है बच्चों। इलेक्ट्रिक व्हीकल मित्र ऐप जो है बेस्कॉम कंपनी का है, इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन की जानकारी देने के लिए, इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन की जानकारी देने के लिए। चौदह चार सौ ऐप बच्चों आंध्र प्रदेश सरकार है, सरकारी कर्मचारियों के भ्रष्टाचार के खिलाफ शिकायत के लिए, ठीक है। बीच विजिल ऐप कहां का है? गोवा सरकार का। जो बीचेस हैं गोवा के, उनका किस तरह से बच्चों एक होलिस्टिक मैनेजमेंट किया जाए, समग्र प्रबंध किया जाए, उसके लिए है ये, ठीक है। चलो जन निगरानी ऐप भी कहां की है? जहां की तामीर तरक्की थी, जहां की प्रूफ ऐप थी, यानी जम्मू कश्मीर की। तो लोगों को जो सरकारी योजनाओं से संबंधित अगर शिकायतें दर्ज करनी है किसी भी तरह की बच्चों, वो है जन निगरानी ऐप। फिट इंडिया ऐप केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर की पहल है, फिटनेस के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए। माई पार्किंग ऐप सूचना और प्रसारण मंत्रालय या मंत्री का नाम भी आए तो ये केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर, क्योंकि इस मंत्रालय के भी वही हैं बच्चों, सूचना और प्रसारण मंत्रालय के भी। तो वाहन पार्किंग की ऑन स्पॉट और एडवांस बुकिंग जो है डिजिटल तरीके से उपलब्ध कराएगा माई पार्किंग ऐप। योग्यता ऐप जो कॉमन सर्विस सेंटर है बच्चों, तो युवाओं को ये कौशल आधारित शिक्षा प्रदान करेगा, ध्यान रखना है। शैली ऐप यानी जीवन शैली, शैली मतलब जीवन शैली, केरल सरकार जो जीवन शैली से जुड़ी हुई बीमारियां हैं ना, उनके जो बीमारियां वो आती हैं उनसे संबंधित जो है निवारण यानी इलाज उपलब्ध कराने के लिए शैली ऐप इन्होंने बनाई है। आयु ऐप कर्नाटक सरकार का है, योग और ध्यान के माध्यम से आयु बढ़ेगी कब? जब योग और ध्यान के माध्यम से आप पुरानी बीमारियों को दूर कर देंगे, ठीक है। बाल रक्षा मोबाइल ऐप ये केंद्रीय आयुष मंत्रालय का है बच्चों, तो आयुर्वेद के माध्यम से जो बच्चों में बीमारियां वगैरह हो जाती है ना, उन्हें आयुर्वेद के माध्यम से दूर करना, यह है बाल रक्षा mobile app. Lucky bill app Kerala सरकार यानी जीएसटी में जो चोरी होती है ना, जीएसटी में जो चोरी होती है उनको रोकने के लिए लोगों को प्रेरित किया जाएगा कि भाई आप पक्का बिल लो, और इसलिए लकी बिल को क्या दिया जाएगा, इनाम भी दिया जाएगा। लकी बिल ऐप है बच्चों, ठीक है। चलो, स्केल ऐप किसकी है? ये केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने लॉन्च की, चमड़ा उद्योग से संबंधित है, लोगों को रोजगार के उपलब्ध कराएगी अवसर, और साथ में बच्चों उनका चमड़ा उद्योग में जो लोग काम कर रहे हैं उनका स्किल डेवलपमेंट का काम करेगी। जलदूत ऐप बच्चों ग्रामीण विकास मंत्रालय की पहल है, देश भर के गांवों में जो चयनित वो है कुएं, उनको ये बच्चों क्या करेगी, उनको ये पता लगाएगी कि किसमें कितना पानी है, कितना कम हुआ, कितना बढ़ा, ये जल स्तर का पता लगाएगी। आब प्रहरी मोबाइल ऐप आईआईटी दिल्ली की है, शहरी क्षेत्रों में जो जल जमाव हो जाता है, जल जम जाता है कहीं, उसकी समस्या से निपटने के लिए। ई सरकार गुजरात सरकार की, ई बच्चों नगर कहाँ की है, गुजरात की। प्रगति ऐप है जीवन बीमा निगम की बच्चों, है ना। अपना कांगड़ा ऐप है हिमाचल प्रदेश का, और कॉल योर कोप कॉप ये है नागालैंड की, ये कहाँ की है, नागालैंड की। आपको बच्चों इसका मिलेगा RWA current affairs पे इसका PDF, ठीक है। बाकी ये जो लास्ट का हिस्सा है ना, इसे एक दो बार और सुन लेना, जरूर सुन लेना। ये जो है लास्ट में जो रिवीजन हुआ है इसे जरूर सुन लेना, क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण है। अभी के लिए इतना ही, कल फिर मुलाकात होगी, धन्यवाद।